हेलो दोस्तों, मैं हूं मृगेंद्र और आप देख रहे हैं YouTube channel ArdourSun solar system. आज की video में हम आज की video में हम हेलो दोस्तों, मैं मृगेंद्र और आप देख रहे हैं YouTube channel ArdourSun solar system. आज के हम हमारे इस video में हमारा टॉपिक है load calculation for thousand K V A D G, मतलब एक हज़ार kVA का जो हमारा D G है उसके लिए हम load calculation कर रहे हैं। तो अगर आ, कोई पूछता है या हमारे पास थाउजेंड kVA का D G है, तो हम अगर हमारा क्वेश्चन है उसमें कि हम उसमें मैक्सिमम कितने किलोवाट का लोड डाल सकते हैं एंड मैक्सिमम कितने एम्पियर का करंट डाल सकते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए क्या करेंगे, हमको पता होना चाहिए फॉर्मूला। तो फॉर्मूला होता है हमारा power factor का, power factor बराबर होता है true power अपॉन में apparent power. अब true power क्या होती है हमारी, true power होती है किलो वाट में, apparent power होती है हमारी kVA में। kVA हमारे पास कितना दिया हुआ है, थाउजेंड kVA. तो यहाँ पास पुट करेंगे वैल्यू किलो वाट अपॉन में थाउजेंड। तो power factor हमारा कितना निकल करके आएगा, power factor हमारा कितना होता है zero point eight kilo watt upon में एक हज़ार। तो आप इसको इंटू कर दो तो ये आपका किलो वाट कितना निकल करके आएगा आपके पास, आपके पास किलो वाट थाउजेंड का इंटू करो जीरो पॉइंट एट से, तो ये आ गया आपका आठ सौ किलो वाट। मीन्स एक हज़ार kVA का जो D G है उस पर हम आठ सौ किलो वाट का लोड डाल सकते हैं। बट आठ सौ किलो वाट जो होता है वो हमारा मैक्सिमम हंड्रेड परसेंट लोड होता है, ठीक है। और हम जानते हैं किसी भी मशीन को हंड्रेड परसेंट लोड पे हमें ऑपरेट नहीं करना होता है, है ना। हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी पे हम किसी भी मशीन को ऑपरेट नहीं करते हैं, हम उसको ऑपरेट करते हैं अस्सी परसेंट पे। कितने, अस्सी परसेंट पे। तो हम क्या करेंगे, इस आठ सौ किलो वाट को इंटू कर देंगे अस्सी परसेंट से, मीन्स जीरो पॉइंट एट से, तो ये हमारा निकल करके आएगा छः सौ चालीस। कितना निकल करके आएगा, छः सौ चालीस किलो वाट। ये हमारा सेफ लोड होता है। ये क्या होता है हमारा सेफ लोड, मतलब एक हज़ार kVA के D G में हम छः सौ चालीस किलो वाट का सेफ लोड डाल सकते हैं, जो कि अस्सी परसेंट लोड होता है। तो ठीक है, ये आपका आपका निकल करके आ गया कि एक हज़ार kVA का जो D G है उसमें हम कितना लोड मैक्सिमम डाल सकते हैं, तो वो हम इसमें लोड डाल सकते हैं छः सौ चालीस किलो वाट का maximum load, ठीक है। और जो कि ये सेफ लोड होता है, आपको प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी फ्यूचर में इसमें आपके D G में, ठीक है। आपका D G स्मूथली रन करता रहेगा और लोड को रन कराता रहेगा। अब बात आती है मैक्सिमम करंट की, तो इसके लिए फॉर्मूला होता है पावर P बराबर root three V I cos phi. तो पावर आपके पास कितनी है, छः सौ चालीस किलो वाट, तो आप यहाँ पर लिख दो छः सौ चालीस किलो वाट। रूट थ्री की वैल्यू होती है एक दशमलव सात तीन दो। वोल्टेज हमारे पास थ्री फेज में होता है चार सौ पंद्रह वोल्ट के आसपास। करंट हमको पता नहीं है, करंट हमको निकालना है। कॉस फाई होता है power factor, क्या होता है ये power factor हमेशा होता है जीरो पॉइंट एट। तो इसको आप कैलकुलेशन कीजिएगा कैलकुलेशन करने पे ये वैल्यू टोटल निकल करके आती है हमारे पास one point one one four nine kilo ampere. ठीक है, तो किलो का मतलब होता है थाउजेंड, तो हम क्या करेंगे, I equal to इसमें one point one one four nine into kilo का मतलब होता है थाउजेंड, तो इसमें थाउजेंड से इंटू कर देंगे। तो इंटू करने पे हमारे पास ये आएगा ग्यारह सौ चौदह, ठीक है, triple one four ampere point nine ampere. मतलब एक हज़ार kVA के DG में मैक्सिमम जो करंट आप डाल सकते हैं वो कितने मैक्सिमम करंट डाल सकते हैं, ग्यारह सौ चौदह पॉइंट नाइन एम्पियर। मतलब ग्यारह सौ चौदह एम्पियर का आप इसमें फुल full load current डाल सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से हमने एक हज़ार kVA के DG के लिए मैक्सिमम किलोवाट को कैलकुलेट किया, जो कि निकल करके आया हमारा छह सौ चालीस किलोवाट। ये सेफ लोड होता है। इसी प्रकार से मैक्सिमम करंट हम कितना डाल सकते हैं एक हज़ार kVA के DG में, वो भी हमने निकाल लिया है, वो आता है हमारा इस फॉर्मूले से, पावर के फॉर्मूले से। ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए और एक फॉर्मूला आपको ये याद होना चाहिए। तो पावर के फॉर्मूले से हमने करंट को निकाला, कितना निकाला, मैक्स करंट ग्यारह सौ चौदह एम्पियर। तो ग्यारह सौ चौदह एम्पियर का ये जो करंट है ये हम मैक्स टू मैक्स करंट का लोड जो है इस हज़ार kVA के DG पे डाल सकते हैं और ये स्मूथली रन करेगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम ये कैलकुलेशन कर करके, है ना, और अपना किसी भी रेटिंग के DG DG का हम जो है वो मैक्सिमम किलोवाट और मैक्सिमम एम्पियर लोड निकाल सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आप ट्राई कीजिएगा इसी प्रकार से पाँच सौ किलोवाट पाँच सौ kVA के DG के लिए ट्राई कीजिएगा और इसी प्रकार से आप पंद्रह सौ kVA के DG के लिए कैलकुलेशन करके आप प्रैक्टिकली देखिएगा, तो आपको ये बहुत आसानी से निकल जाएगा। और आपसे कोई भी अगर इंटरव्यू में भी क्वेश्चन पूछता है तो आप आसानी से उसको कैलकुलेट करके बता सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो इसके लिए आप इसको समझिए, इस video को पूरा देखिए। ठीक है, आशा करता हूँ कि आपको video में बताई गई सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। तो ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट video में।